हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको ये वाले रोज़ latkan बनाना सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जिसके लिए हमने ये कपड़े के पीसेस लिए हैं, फ्रिल ली है और दो डोरियां ली हैं। देखिए, कपड़े की लंबाई यहाँ पर मैंने चार इंच रखी है। दोनों साइड से मैंने कपड़े की लंबाई चार इंच रखी है और कपड़े को ट्रायंगल में मैंने कटिंग कर रखा है। फ्रिल हमारी नौ इंच लंबी है और ये दो डोरियाँ ली हैं हमने। तो सबसे पहले यहाँ पर हम कपड़े के पीस के ऊपर अपनी फ्रिल को उल्टा रखेंगे इस प्रकार से। देखिए, इस प्रकार से हाफ इंच हमें ऊपर की तरफ रखना है और इस तरह घुमाते हुए इसमें सिलाई लगा लेना है आराम आराम से, ताकि हमारे latkan का जो शेप है वो बहुत ही अच्छा आए। देखिए, इस प्रकार से हमने यहाँ पे धागा वगैरह कटिंग कर लेना है। उसके बाद हम इसे इस तरह पलट देंगे। देखिए, इस तरह अंदर की तरफ पलटते हुए फ्रिल को बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद फ्रिल के ऊपर हम इस प्रकार से एक टॉप स्टिच डाल देंगे, जिससे ये जो सिलाई है वो अच्छे से लग जाए और फ्रिल अच्छे से बैठ जाए। देखिए, इस तरीके से अब हम साइड का कपड़ा जो है कटिंग कर देंगे यहाँ पर। देखिए, अब हमें अपनी डोरी लेना है और डोरी को इस प्रकार नोक पर रखते हुए इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमें अच्छे से सिलाई लगाना है पक्का करते हुए। तो देखिए, इस तरह रखेंगे और दो तीन बार हम यहाँ पर थोड़ा पक्का करेंगे सिलाई को और इस तरीके से हमें घुमाते हुए पूरा नीचे तक सिलाई को लाना है और वापस हमें घुमाते हुए एक सिलाई वापस पूरे latkan में लगा देना है इस तरीके से। और देखिए, यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा डोरी जो है उसे कटिंग कर लेना है। उसके बाद हम अपने latkan को पलट लेंगे। देखिए, इस तरीके से हमें latkan को पलट लेना है और ये हमारा latkan डीआईवाई latkan बनकर तैयार हो गया है। तो उसी प्रकार से हम यहाँ पर दूसरा latkan भी रेडी कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें दूसरे latkan का Fabric लेना है और उसके ऊपर भी हम इसी तरह से फ्रिल को रखेंगे उल्टा करके। प्लेट जो है फ्रिल की वो ऊपर की साइड होनी चाहिए और हमें इस प्रकार से सेंटर में सिलाई लगा लेना है पूरे राउंड में घुमाते हुए Fabric में। देखिए, इस प्रकार से हमें एक्स्ट्रा फ्रिल को कटिंग करके बाहर निकाल लेना है और साइडों से कपड़ा वगैरह धागे वगैरह कटिंग कर लेना है। उसके बाद हम इसे पलटते हुए नाखून से प्रेस करके एक टॉप स्टिच लगा लेंगे, जिससे कि हमारी जो फ्रिल है वो Fabric में अच्छे से बैठ जाती है और बहुत ही सुंदर लुक आता है latkan का। तो देखिए, इस प्रकार से हमें एक टॉप स्टिच लगा लेना है। उसके बाद हम इस प्रकार से अपनी डोरी लेंगे और डोरी को सेंटर में रखकर हमें अच्छे से पक्का करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेना है।
इस प्रकार से हमें नोक पर थोड़ा सा डोरी को पक्का करना है और latkan में सिलाई लगा लेना है। मैंने यहाँ पे डबल सिलाई लगाई है, आप चाहें तो सिंगल सिलाई भी लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल Sweety Fashion Boutique को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा दोनों latkan जो है रेडी हो गए हैं। अब हम इसका फाइनल लुक आपको दिखा देते हैं कि ये किस टाइप से दिखता है और कितनी जल्दी कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। देखिए ये इसका फाइनल लुक है। दोस्तों, अगर आपको ये latkan का वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। Thanks for watching.